स्टार्ट किया जाए। चलिए लाइक शेयर सब कर दीजिएगा जितने लोग जुड़ गए हैं। जल्दी से एक बार सेशन को शेयर भी कर दीजिए और लाइक कर दीजिए, फिर हम लोग क्लास की स्टार्ट करते हैं। चलिए। जी हाँ मुहावरे की क्लास खत्म हो चुकी है। हमने लगभग डेढ़ सौ क्वेश्चन मुहावरे के करा दिया था। मुहावरा थोड़ा सा क्या होते हैं, सरल होते हैं, तो इस कारण हमने डेढ़ सौ ही क्वेश्चन कराए हैं, ठीक है। चलिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन दिया है, इनमें से कौन सा कथन पूरी तरह से तत्पुरुष समास से संबंधित है। चलिए सेम टू सेम क्वेश्चन हमने आपको मॉडल पेपर में पढ़ाया था, जो लेखपाल का मॉडल पेपर था, और एक क्लास जो हमारी रात में चलती है तो उस क्लास में सेम टू सेम यही क्वेश्चन हमने आपको पढ़ाया था। देखिए दिया गया है कि कौन सा कथन पूरी तरह तत्पुरुष समास से संबंधित है। देखो तत्पुरुष समास क्या होता है, जिसके यहाँ पर इसमें प्रायः उत्तर पद क्या होता है, प्रधान होता है। ऑप्शन क्या बनेगा यहाँ पर देखिए आपका सी नंबर हो जाएगा, इसमें प्रायः उत्तर पद क्या होता है, प्रधान होता है। ऑप्शन क्या बनेगा यहाँ पर आपका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि जिस सामासिक पद में पूर्व पद, पूर्व पद और उत्तर पद गौड़ होते हैं और कोई तीसरा पद प्रधान होता है, वहां पर कौन सा समास होता है। तो देखिए यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, तो ये होता है बहुव्रीहि समास। ऑप्शन क्या बनेगा यहाँ पर ये हो जाएगा बहुव्रीहि समास। अगला क्वेश्चन दिया गया है, अनुरूप में कौन सा समास है। अनुरूप में कौन सा समास है यहाँ पर बताइएगा। तो अनुरूप में देखो अनु क्या है आपका, इसका उपसर्ग है, और जो उपसर्ग होता है जिस समास में वो कौन सा होता है, तो आपका अव्ययी भाव समास होता है। तो ऑप्शन क्या बनेगा आपका, डी नंबर इसका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है, आमरण में कौन सा समास है। आमरण में कौन सा समास है यहाँ पर जवाब दीजिए। भैया आप लोग अपनी स्पीड को थोड़ी सी स्पीड ले जाइए, मतलब और स्पीड में आप लोग जवाब दीजिएगा। चलिए तो आमरण में यहाँ पर देखो आ जो आपको दिया गया है क्या है, उपसर्ग है, और जब कभी भी किसी भी समय या कहीं भी मिल जाए, मतलब क्या जिसमें उपसर्ग हो और उपसर्ग होता है तो हमेशा क्या होता है, अव्ययी भाव समास ही होता है। तो इसका जो ऑप्शन बनेगा वो आपका बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि द्वंद्व समास में कौन सा पद प्रधान होता है। द्वंद्व समास में कौन सा पद प्रधान होता है। तो देखो यहाँ पर दो यहाँ दिया है, दो यहाँ पर है, दोनों प्रधान है। समझिएगा कि दोनों ही क्या है आपके प्रधान है, अर्थात ऑप्शन बने आपका सी नंबर है, दोनों ही पद आपके प्रधान होते हैं, ठीक है ना, क्लियर है। अब देखो द्वंद्व समास में अधिकतर आपको मिला होगा और शब्द आपको मिलता है, जैसे मान लीजिए इकतीस, तो इकतीस से आपको दिया गया तीस और एक इकतीस है ना, तीस और एक इकतीस, तो इकतीस इकतालीस ऐसे शब्द हमेशा आपको मिलते हैं, वो आपके द्वंद्व समास में आते हैं। अगला दिया है आप बीती, देखिए यहाँ पर सिक्स नंबर, ये भी क्वेश्चन आपको पढ़ाया गया है सेम टू सेम। देखिए यहाँ पर सिक्स का ऑप्शन क्या बनेगा, यहाँ पर हो जाएगा आप में बीती, अर्थात ये तत्पुरुष समास का ऑप्शन बनेगा। यहाँ पर आपका डी नंबर है, आप बीती में समास कौन सा है, तो आपका तत्पुरुष समास हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला बताइएगा क्वेश्चन। हाँ देखिए एक ये देखिए एक मैप आपको दिया गया है, समास में देखो दिया अव्ययी भाव समास, तत्पुरुष समास, बहुव्रीहि समास और द्वंद्व समास। प्रारंभ में आपके चार समास होते थे, लेकिन फिर क्या हुआ आगे चल के यहाँ पर दो और जोड़ दिए गए, कर्मधारय समास और आपका द्विगु समास। यही कारण है कि समास में क्या होते हैं, अपवाद होते हैं। अपवाद मतलब ये हुआ इस क्वेश्चन में बहस किया जा सकता है और किया भी नहीं जा सकता है। जिनको ज्ञान नहीं होगा वो बहस करेंगे, जिनको ज्ञान है वो बहस नहीं करेंगे। तो याद रखिएगा कि तत्पुरुष समास के ही अंतर्गत आपका कर्मधारय समास आता है और आपका द्विगु समास आता है, यही कारण से अपवाद आपको मिलता रहता है। तो याद रखिए इस टॉपिक में आप लोग बहस ना करें, ठीक है ना। चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है, पदच्युत में कौन सा समास है? चलिए, पदच्युत में कौन सा समास है? मतलब अपने पद से उसे क्या किया गया है? हटा दिया गया है। जब हटा दिया गया तो यहाँ पर क्या होता है? अपादान तत्पुरुष समास। तो ऑप्शन क्या बनेगा? यहाँ पर डी नंबर जिसका ऑप्शन आ रहा है बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, हथकड़ी में कौन सा समास है? हथकड़ी मतलब हाथ के लिए कड़ी, है ना, हाथ के लिए कड़ी। तो आपका जवाब क्या बनेगा? यहाँ पर आठ नंबर का जवाब दीजिए भाई। चलिए यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब आ रहा है, जिसका भी ऑप्शन आ रहा है बी नंबर बिल्कुल राइट हो जाएगा। यहाँ पर तत्पुरुष समास बनेगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, स्नेह मग्न में कौन सा समास है? स्नेह मग्न में कौन सा समास है? स्नेह में मग्न, है ना, यहाँ पर क्या हो जाएगा? इसका भी आंसर जाएगा आपको कौन सा? तत्पुरुष समास। अब देखिए, अब देखो यहाँ पर स्नेह तो सभी से होता है, लेकिन मग्न मतलब वो या पूरी तरह से डूबा है। तो इसमें कौन सा पद प्रधान है? अंतिम पद प्रधान है, उत्तर पद प्रधान है। जब उत्तर पद प्रधान होता है वो तत्पुरुष समास ही होता है कि नहीं होता है? तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका? यहाँ पर बी नंबर आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, कमल नयन में कौन सा समास है? चलिए साथियों जवाब दीजिए, यहाँ पर जवाब दीजिएगा कि कमल नयन में कौन सा समास है। तो चलिए देखिए यहाँ पर द्विगु समास है, द्वंद्व समास, बहुव्रीहि समास और अव्ययीभाव समास। चलिए वैसे देखा जाए तो ये कर्मधारय समास में आएगा, ठीक है ना, लेकिन मतलब ये जो आपका कमल नयन है ये आपके दोनों में होता है, कर्मधारय समास में और बहुव्रीहि समास में। लेकिन अब आपके कर्मधारय समास तो दे नहीं, तो आप सीधा सीधा जवाब दे सकते हैं बहुव्रीहि समास। कमल रूपी आपका दिया है और देखो सबके जो आपके कह सकते हैं नयन होते हैं, है ना, वो कमल जैसे तो नहीं होंगे, तो यहाँ पर आंसर आपका सी नंबर राइट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है कि जिन सामासिक शब्दों में पहला पद संख्या को व्यक्त करना है और विशेषण होता है वे शब्द क्या कहलाते हैं? कह रहे जिन सामासिक पदों में शब्दों में पहला पद संख्या को व्यक्त करने वाला विशेषण होता है उसे क्या कहते हैं? ग्यारह नंबर में तो देखो यहाँ पर होता है द्विगु, अर्थात संख्यावाची होता है। जैसे मान लीजिएगा यहाँ पर हो गया पंचमुखी, तो देखिए मतलब कह सकते हैं या या बोल त्रिफला बोल सकते हैं। तो ये जो संख्या होती है वो विशेषण होती है, विशेषण होता है तो ऑप्शन क्या बनेगा? ए नंबर इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है, राज दरबार में कौन सा समास है? राज दरबार में कौन सा समास है? तो राजा का दरबार मतलब संबंध हो जाएगा, ऑप्शन क्या बनेगा? सी नंबर है तत्पुरुष समास, यहाँ पर आंसर बी जिसका आ रहा है बिल्कुल राइट बनेगा। अगला क्वेश्चन दिया है, यथा संभव में कौन सा समास है? यथा संभव में समास, चलिए यथा संभव, यथा संभव में देखो यथा जो आपका दिया है वो क्या है? उपसर्ग है, और उपसर्ग दिया है तो आप जवाब दे सकते हैं आपका अव्ययीभाव समास, यहाँ पर आंसर है राइट हो जाएगा। क्लियर है। अगला बताइए क्वेश्चन दिया गया है कि जिस समास में पूर्व पद गौण हो तथा उत्तर पद प्रधान हो उसे कौन सा समास कहा जाता है, या इनमें से कौन सा समास आपका हो जाएगा? चलिए बताइएगा। कह रहा है जिस समास में पूर्व पद गौण तथा उत्तर पद प्रधान हो उसमें कौन सा समास हो जाएगा। चलिए चौदह का ऑप्शन यहाँ पर देख सकते हैं, चौदह का ऑप्शन आ रहा है, कुछ लोग दे रहे हैं। यहाँ पर देखिए तत्पुरुष समास इसका आंसर बनेगा बी नंबर, ठीक है। अगला बताइए क्वेश्चन दिया गया है कि निम्नलिखित में से कर्मधारय समास का उदाहरण इनमें से कौन सा है। यहाँ पर बताइए कर्मधारय समास यहाँ पर क्या है? आजन्म में तो होगा नहीं, सपरिवार, कामचोर और आपका प्रिय सखा। यहाँ पर पंद्रह का ऑप्शन क्या बनेगा? चलिए ऑप्शन देखिए बनेगा इसका डी नंबर है प्रिय सखा, है ना, प्रिय सखा यहाँ पर आंसर बने आपका डी नंबर हो जाएगा।
बी नंबर मतलब यहाँ पर लगाना है आपको डी नंबर प्रिय सखा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि सूची फ़र्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है। यहाँ पर सोलह वाले में इस प्रकार से आपको सुमेलित करना है। कह रहा है विदेश गमन। विदेश गमन में तो आपका हो जाएगा तत्पुरुष हो जाएगा, इसका दो हो गया। गिरिधर मतलब आपका, गिरिधर मतलब आपके कृष्ण भगवान, इसका आपका बहुव्रीहि समास हो गया। देश विदेश, देश और विदेश, तो यहाँ पर द्वंद्व समास हो जाएगा। यथाशीघ्र में आपका अव्ययीभाव समास हो जाएगा, तो इसका तीन हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन क्या बनेगा, यहाँ पर दो एक चार तीन, दो एक चार तीन ऑप्शन क्या बनेगा, बी नंबर आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है परमेश्वर में कौन सा समास है। चलिए बताइएगा परमेश्वर में कौन सा समास है, परमेश्वर में। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, परमेश्वर में आपका बनेगा कौन सा, कर्मधारय समास। बिल्कुल सही जवाब आ रहा है, याद रखिएगा। परमेश परमेश्वर में कौन सा समास है। चलिए तो ऑप्शन क्या बन जाएगा आपका, यहाँ पर डी नंबर आपका राइट हो जाएगा। क्लियर है आपका, ठीक है। चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, क्या आपसे गगनचुंबी, गगनचुंबी में बताइए गगनचुंबी में क्या हो जाएगा। तो देखो गगनचुंबी, यहाँ पर गगन को चूमने वाली जो इमारतें हैं, अर्थात यहाँ पर अठारह का ऑप्शन जो आएगा डी हो जाएगा, तत्पुरुष समास जिसका ऑप्शन आ रहा है बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया बैलगाड़ी। चलिए बैलगाड़ी में समास बताइए। चलिए भाई बैलगाड़ी में समास, चलिए तो देखो यहाँ पर हो जाएगा बैल के लिए गाड़ी, है ना, बैल के लिए, तो इसका मतलब हो जाएगा तत्पुरुष समास, इसका आंसर राइट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पर देखो दिया गया है पीताम्बर। देखिए क्या दिया गया है, कह से पीताम्बर शब्द धारण करना है, तो यहाँ पर कह रहे हैं, अच्छा और थोड़ा समझिएगा, पूरा क्वेश्चन पढ़े तो बताना है। कह रहे यथा प्रवीण महाविद्यालय में पीताम्बर धारण करने आते हैं, इस वाक्य या उस इस वा, उस वाक्य में तत्पुरुष समास कौन से शब्द में है। मतलब ये पूछा है कि तत्पुरुष समास जो आपका है वो किस शब्द में है। यहाँ पर महाविद्यालय, पीताम्बर, शस्त्र प्रवीण या धारण करके, बीस का ऑप्शन क्या बनेगा। तो यहाँ पर देखिए शास्त्र में प्रवीण, यहाँ पर आंसर जो बनेगा वो आपका सी हो जाएगा। शास्त्र में प्रवीण यहाँ पर पूछा गया तत्पुरुष समास, ना कि पूछा गया है आपसे आपके बहुव्रीहि समास, क्योंकि यहाँ पर फोकस किया गया है कि इस वाक्य में तत्पुरुष समास कौन से शब्द में है, तो इस कारण से फोकस किसमें करना है, तत्पुरुष समास में। तो यहाँ पर जो शास्त्र प्रवीण है यहाँ पर आपका बनेगा तत्पुरुष, समझ गए होंगे। अगला क्वेश्चन दिया गया है देशभक्ति में समास। देशभक्ति में समास मतलब देश के लिए भक्ति, तो के लिए शब्द आ गया तो ऑप्शन क्या बनेगा, यहाँ पर ये नंबर हो जाएगा तत्पुरुष समास। अगला क्वेश्चन दिया गया है पंचवटी में कौन सा समास है, पंचवटी में कौन सा समास है, यहाँ पर तेईस का ऑप्शन देना है। चलिए तेईस का ऑप्शन देना है, यहाँ पर आंसर आपका राइट क्या हो जाएगा। तो देखो यहाँ पर संख्यावाची होता है और संख्यावाची है तो क्या जवाब बनेगा, द्विगु समास हो जाएगा, द्विगु समास। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि कौन सा अधिकरण तत्पुरुष समास नहीं है, अधिकरण तत्पुरुष समास नहीं है, चौबीस का ऑप्शन देना है। तो देखो यहाँ पर दिया है पुरुषों में उत्तम, पुरुषोत्तम, देश टन, कुलश्रेष्ठ, धर्म भ्रष्ट, धर्म से भ्रष्ट, इसका मतलब ये अपादान में होता है। यहाँ पर ये अपादान का आपका याद रखिए, इसका ऑप्शन हो जाएगा कौन सा, ए नंबर, ये अपादान का है ना कि अधिकरण का है। अगला क्वेश्चन दिया गया है नीलांबर में कौन सा समास है, नीलांबर में कौन सा समास है आपको जाना है पच्चीस नंबर में। तो देखिए पच्चीस वाले में क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पर देखिए नीलांबर मतलब कर्मधारय समास में, नीला अंबर, नीला विशेषण है, अंबर विशेष है और विशेष विशेषण वाला समास होता है।
तो ऑप्शन में आपका ए नंबर है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, समास के शब्दों समास के पदों को अलग करने को क्या कहा जाता है? समास के शब्दों को अलग करने को क्या कहते हैं? चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन का जवाब इनमें से क्या बनेगा। चलिए, समास के पदों को अलग करने को क्या कहा जाता है? ये क्वेश्चन काफी लोग गलती करके आ जाते हैं एग्जाम में। हो सकता है यहाँ पर गलती ना हो, लेकिन फिर भी कुछ लोगों के जवाब यहाँ पर टेढ़े मेढ़े आ रहे हैं, है ना। चलिए 26 का ऑप्शन बनेगा ये नंबर है, ये विग्रह होता है, विग्रह याद रखिए, इसका ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका ए नंबर बनेगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन दिया गया है, कृताकृत का समास इनमें से क्या हो जाएगा? चलिए कृताकृत में याद रखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर है। इसमें कर्मधारय समास है, यहाँ पर याद रखिए ऑप्शन जो बनेगा आपका यहाँ पर सी नंबर हो जाएगा। कई बार ये क्वेश्चन एग्जाम में तो पूछा ही पूछा गया है, एक बार नहीं बहुत बार पूछा गया है। देख सकते हैं अभी आपके वनरक्षक में भी पूछा गया था, यहाँ पर आंसर आपका सी हो जाएगा। जेल वार्डन में भी पूछा गया था। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है, वचनामृत शब्द का विग्रह हो जाएगा। वचनामृत शब्द का विग्रह करेंगे तो क्या बनेगा? वचन रूपी अमृत। क्या बनेगा? वचन रूपी अमृत, इसका ऑप्शन बनेगा, यहाँ पर आपका सी नंबर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, अव्ययी भाव समास का उदाहरण इनमें से क्या है? अव्ययी भाव समास दिया है अन्न जल, इनमें तो है नहीं है, अंत अनंत इसमें भी नहीं है, धर्मा अधर्म, देखो जो लोग उनतीस का ऑप्शन देखो धर्माधर्म, धर्म और अधर्म तो इसमें भी नहीं है, मतलब ऑप्शन जो बनेगा आपका डी नंबर पल पल याद सतावे, मतलब यहाँ पर पल और पल मतलब दुरुक्ति वाले शब्द होते हैं, जैसे दिनों दिन रातों रात धड़ाधड़, ये दुरुक्ति वाले जो होते हैं अव्ययी भाव ही होते हैं। तो यहाँ पर आंसर आपका डी बताना है। ठीक है, इसमें मत लगाइए क्योंकि ये होता है धर्म और अधर्म, इसको तोड़ते हैं बनेगा धर्म और अधर्म बनेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि प्रतिमान में समास क्या है? प्रतिमान में समास, तो देखो यहाँ पर क्या है, प्रति दिया है, और प्रति क्या है, उपसर्ग है, और उपसर्ग होता है तो क्या होता है हमेशा अव्ययी भाव समास होता है, तो ऑप्शन क्या बनेगा यहाँ पर बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, हमें यथाशक्ति दान करना चाहिए। यहाँ पर यथाशक्ति में क्या होगा, तो वही कह सकते हैं ना, इकतीस में भी हम लोग कह सकते हैं कि उपसर्ग आपको दिया है और उपसर्ग दिया गया है तो अव्ययी भाव समास आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, पीताम्बर में कौन सा समास है? चलिए बत्तीस नंबर में पीताम्बर में समास कौन सा है? पीताम्बर पीले वस्त्र धारण करते हैं, अर्थात यहाँ पर क्या बनेगा आपका बहुव्रीहि समास बनेगा। क्या बनेगा? बहुव्रीहि समास बनेगा। यहाँ पर आंसर बने आपका डी नंबर बहुव्रीहि समास। जब यहाँ पर क्या हो, जब क्या हो पीताम्बर में तो कर्मधारय भी हो और आपका बहुव्रीहि भी हो, तो आपको लगाना किसको है, बहुव्रीहि समास को पहले लगाना है। जब भी कभी हो तो आपको बहुव्रीहि पर फोकस पहले करना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन दिया गया पीताम्बर में कौन सा समास है? अब यहाँ पर देखो दोनों दिया गया है, कह रहे द्विगु समास अव्ययी भाव कर्मधारय और द्वंद्व। अब विकल्प में बहुव्रीहि नहीं होगा तो आपको क्या लगाना है, कर्मधारय लगाना यहाँ पर दे भी दिया गया है कि यदि विकल्प में बहुव्रीहि नहीं होगा तो पीताम्बर में कर्मधारय समास होगा, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है गौशाला में कौन सा समास है? गौशाला में कौन सा समास है? गायों के लिए शाला अर्थात गायों के रहने के लिए जो घर, अर्थात यहाँ पर चौंतीस का ऑप्शन क्या बनेगा?
चलिए भाई, चौंतीस का जो ऑप्शन बनेगा वो कौन सा बन सकता है? तो ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर तत्पुरुष समास, यहाँ पर बनेगा ए नंबर तत्पुरुष समास। अगला है मृत्युंजय सब पद में कौन सा समास है? मृत्युंजय पद में तो मृत्यु को जिसने जीत लिया हो, अर्थात यहाँ पर आपका बहुव्रीहि समास इसका आंसर बनेगा। याद रखिए यहाँ पर आंसर आपका सी हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है चौराहा में कौन सा समास है, यहाँ पर बताना है, सही जवाब दीजिए, इनमें से आंसर क्या हो जाएगा। चलिए जय हिंद जय हिंद। चलिए चौराहा में कौन सा समास है? चार राहों का समाहार, और चार राहों का समाहार अर्थात संख्यावाची ऑप्शन बनेगा, यहाँ पर ए नंबर है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि किस समास में कोई पद प्रधान नहीं होता है? किस समास में कोई भी पद प्रधान नहीं होता है, और कोई भी पद प्रधान नहीं होता है वो होता है बहुव्रीहि समास होता है। ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर हो जाएगा, याद रखिए बहुव्रीहि समास होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन दिया गया है कि पांच नदियों के भूमि को किस नाम से संबोधित किया जाता है? पांच नदियों के भूमि को किस नाम से अर्थात यहां पर समास दिया गया है, तो अड़तीस का ऑप्शन में से क्या हो जाएगा? तो यहां पर देखिए अड़तीस का ऑप्शन हो जाएगा पंजाब। क्या हो जाएगा? पंजाब ऑप्शन बनेगा, यहां पर ए नंबर आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहे हैं निम्नलिखित चार विकल्प दिए, चक्रधर आपको बताना है, चक्रधर में, चक्रधर में कौन सा समास बनेगा उनतालीस नंबर में। चलिए चक्र धारण किया है जिसने, क्या बनेगा यहां पर जिसका आंसर हो जाएगा चक्र धारण किया है जिसने उसे बोलते हैं चक्रधर, ऑप्शन बनेगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प दिए गए हैं, दशानन में दिया है, दशानन में बहुव्रीहि समास है और दस है आनन जिसके, जिसके कहां पर है, यहां पर देखिए दस है आनन जिसके, ऑप्शन डी नंबर इसका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है क्या आपसे यहां पर दिया गया सप्त सिंधु, सप्त सिंधु किसे कहते हैं? देखिए यहाँ पर सप्त सिंधु किसे कहते हैं, तो यहाँ पर सात सिंधुओं का समूह यहाँ पर आंसर बनेगा, ए नंबर आपका राइट हो जाएगा, सात सिंधुओं सिंधुओं का समूह इसका आंसर बनेगा आपका ए नंबर बनेगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे रसोई घर में कौन सा समास है? रसोई घर में समास, रसोई के लिए घर, यहाँ पर बयालीस नंबर में, तो बयालीस का ऑप्शन क्या बनेगा, यहाँ पर हो जाएगा आपका डी नंबर तत्पुरुष समास बनेगा। यहाँ पर जो बनेगा तत्पुरुष समास रसोई के लिए घर, ऑप्शन बनेगा आपका डी नंबर है। अगला क्वेश्चन दिया गया है सामसिक पद को तोड़ना कहलाता है, सामसिक पद को तोड़ना कहलाता है, इनमें से क्या कहा जाता है? चलिए तैंतालीस का ऑप्शन लॉक करिएगा। तो देखो यहाँ पर होता है सामसिक पद को तोड़ना समास विग्रह कहलाता है, ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर इसका राइट बनेगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है भीष्म पितामह ने आजीवन, और आजीवन में पूछा गया है समास क्या हो जाएगा, तो इसमें आ जो आपका है उपसर्ग है, और जब कभी उपसर्ग होता है वो आपका अव्ययी भाव समास होता है, ऑप्शन बने आपका बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है सद्भावना शब्द में समास क्या है? सद्भावना शब्द में समास पूछा गया है, सद्भावना में क्या हो जाएगा? सत्य है जो भावना है ना, सत्य भावना कह सकते हैं, मतलब पैंतालीस का ऑप्शन बनेगा यहाँ पर ए नंबर कर्मधारय समास बनेगा। याद रखिए अव्ययी नहीं है, यहाँ पर जो आपका आंसर बनेगा ए नंबर है इसका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा है विग्रह की दृष्टि से दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प आपका अनुचित दिया गया है? चंद्र का प्रकाश देश पर निकाला, जल की धारा वन में वास। देखिए छियालीस नंबर में, तो छियालीस में देखिए देश से निकाला होता है, क्या होता है? देश से निकाला होता है, मतलब ऑप्शन जो हो जाएगा वो आपका बी नंबर एक गलत दिया गया है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि समास विग्रह और उनके भेद की जानकारी दे रहे प्रस्तुत वाक्य को यहाँ पर बताना है।
देशभक्ति का समास विग्रह क्या हो जाएगा? देशभक्ति, तो देश के लिए भक्ति और के लिए शब्द होता है संप्रदान में, तो ऑप्शन क्या बनेगा यहाँ पर सी नंबर है, देश के लिए भक्ति होता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है जिस समास में कोई पद प्रधान नहीं होता है उसे क्या कहते हैं? जिस समास में कोई पद प्रधान नहीं होता है, जब कोई भी पद प्रधान आपको ना मिले तो आपको लगाना है क्या है, आपको बहुव्रीहि समास लगाना है। ऑप्शन बनेगा आपका डी नंबर, इसका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, विशेषण और विशेष्यों के योग से कौन सा समास बनता है? विशेषण और विशेष्य के योग से कौन सा समास बनता है? उनतालीस का ऑप्शन क्या हो जाएगा? उनचास नंबर। तो देखिए यहाँ पर विशेषण और विशेष से होता है कर्मधारय समास। हमने बताया था पीताम्बर है ना, जिसे आपका होता है पीला और वस्त्र जैसे हो गया, तो आपका जवाब हो जाएगा कर्मधारय समास। अगला क्वेश्चन दिया गया है गंगा तट, आपको बताना है गंगा का तट, गंगा तट, गंगा का तट, का तट मतलब आपका हो जाएगा यहाँ पर विभक्ति प्रयोग है, विभक्ति वाला जो होता है वो आपका तत्पुरुष समास होता है, याद रखिएगा गंगा का तट। तो यहाँ पर आंसर क्या बनेगा, बी नंबर आपका राइट हो जाएगा, है ना। अगला बताइएगा, कह रहे चरण कमल में कौन सा समास है? चलिए चरण कमल में समास पूछा गया है, तो चरण रूपी कमल है ना, ये होगा, तो चमन च, मतलब चरण रूपी चरण कमल, तो चरण कमल में क्या हो जाएगा, कर्मधारय समास, इसका आंसर बनेगा आपका सी नंबर राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा आपसे अष्टाध्यायी में यहाँ पर समास बताइए, अष्टाध्यायी में समास क्या हो जाएगा? अष्टाध्यायी में समास जो है वो आपका कौन सा है? तो देखो यहाँ पर द्वंद्व है, द्विग है, कर्मधारय और आपका तत्पुरुष है। बहुव्रीहि तो ऑप्शन में दिया ही नहीं गया है, तो ऑप्शन क्या होगा, संख्यावाची बनेगा, मतलब ऑप्शन बनेगा आपका बी नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है पथ भ्रष्ट, पथ भ्रष्ट मतलब होता है पथ से भ्रष्ट, पथ से अलग हुआ, अलग हुआ तो तत्पुरुष समास हो जाएगा, अपादान तत्पुरुष समास ऑप्शन बनेगा, यहाँ पर आपका डी नंबर है। अगला है सज्जन में समास क्या है, सज्जन में समास क्या है चौवन नंबर में, तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, सज्जन में हो जाएगा कर्मधारय समास, यहाँ पर ऑप्शन बनेगा आपका बी नंबर है, सत है जो जन। देखो याद रखिए सज्जन जैसे हमने बताया था है जो शब्द हो जाए, क्या है जो शब्द मिले या के समान मिल सकता है, तोड़ने पर के समान मिल जाए, या रूपी शब्द आपको मिल जाता है, या महा शब्द आपको मिल जाता है, तो ये शब्द हमेशा क्या होते हैं आपके कर्मधारय समास में ही होते हैं। विशेष विशेषण मिल जाता है तो भी होता है कर्मधारय समास। अगला क्वेश्चन दिया है युद्ध में स्थिर रहने वाला जो होता है उसे बोलते हैं युधिष्ठिर, और युधिष्ठिर में जो समास होता है वो कौन सा होता है, आपका अलुप्त तत्पुरुष समास होता है। याद रखिए युधिष्ठिर में जो समास होता है अलुप्त तत्पुरुष समास होता है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पर दिया गया है पीतांबर, देखो पीतांबर दिया गया है, पीतांबर पर फोकस किया गया है, पूछा भी गया है पीतांबर में समास क्या है, तो पीला वस्त्र धारण करते हैं। यहाँ पर आंसर बताइए छप्पन का ऑप्शन में से क्या बनेगा। जब बहुव्रीहि हो और कर्मधारय हो तो सबसे पहले आपको बहुव्रीहि समास ही लगाना है। यहाँ पर आंसर बनेगा आपका ए नंबर, इसका राइट हो जाएगा बहुव्रीहि समास। अगला क्वेश्चन दिया गया है तिरंगा में कौन सा समास है, यहाँ पर जवाब दीजिएगा तिरंगा में कौन सा समास है सत्तावन नंबर में। चलिए तो देखिए भाई तिरंगा में कहीं कहीं पर बहुव्रीहि समास भी मिलता है, क्यों? क्योंकि अगर हम आपसे बोले कि तिरंगा तो आपके दिमाग में आ गया आपका तिरंगा, ठीक है ना, तीन रंगों का, अर्थात एक विशेष हो जाता है तो बहुव्रीहि भी होता है। लेकिन 2009 में जब ये क्वेश्चन आया था तो सत्तावन का ऑप्शन क्या सही किया गया, यहाँ पर द्विगु समास, क्योंकि बहुव्रीहि ऑप्शन में है ही नहीं, तो ऑप्शन में आपका ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, कह रहे हैं अव्ययी भाव समास इनमें से क्या है, अव्ययी भाव समास पूछा गया है, तो घुड़सवार, पाप पुण्य, पीताम्बर और आपका मिल गया आजीवन ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका डी नंबर। अगला क्वेश्चन दिया है, त्रिवेणी शब्द में कौन सा समास है? त्रिवेणी शब्द में पूछा गया है, यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा त्रिवेणी में, तो आपका जवाब हो जाएगा आपका द्विग समास। क्या हो जाएगा? द्विग समास ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ए नंबर हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, कोई भी रंग तीन हो सकते हैं। अच्छा, हमने अगर हम आपको बता दें, अगर हम आपको आपसे बोले कि तिरंगा, मान लो तीन रंग से रंग दें और आपसे बोले ये तिरंगा है, तो आप कहोगे क्या भाई? ये मान लीजिए। चलिए यहाँ पर बताइए, ये आपका एक रंग हो गया, एक ये रंग हो गया, एक ये रंग हो गया, आप क्या इसे तिरंगा कहोगे क्या? नहीं कहोगे। जबरदस्ती वाले ही बोल दोगे, अभी क्लास में जबरदस्ती बोल दोगे कि हाँ ये तिरंगा बन गया है, लेकिन कहोगे नहीं, आपकी आत्मा नहीं कहेगी कि तीन रंग हैं। ये नहीं कहोगे कि ये तिरंगा हमारे देश का है, किसी देश का है, ये नहीं कहोगे। जबरदस्ती अपनी आत्मा के लिए हमसे बहस करने के लिए भले ही बोल दोगे कि यह तिरंगा हो गया है, लेकिन होगा नहीं। जब भी हम तिरंगा बोलते हैं तो आपके मन में एक छवि आती है, वही विशेष तिरंगा होता है, दूसरा कोई नहीं होता है, है कि नहीं? चलिए तो चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है, देशांतर में कौन सा समास है, यहाँ पर जवाब देना है। चलिए यहाँ पर बताइए कह रहा आपसे कि देशांतर में समास क्या है साठ नंबर में, तो आपका हो जाएगा कर्मधारय समास, यहाँ पर आंसर बनेगा क्या, यहाँ पर कर्मधारय समास आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा आपसे यहाँ पर दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द आपका तत्पुरुष समास का है। देखो हमने बताया जो समास होते हैं वो अपवाद में होते हैं, ठीक है ना, इसमें बहस भी नहीं की जा सकती है। दूसरी बात, अब आयोग इतना सुधर गया है कि वो अब ऐसे क्वेश्चन देता ही नहीं है कि आपको प्रॉब्लम हो या आप हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाने जाएं, ठीक है ना। इस टॉपिक जो भी क्वेश्चन होते हैं साफ और शुद्ध दिए जाते हैं। चलिए तो देखो यहाँ पर दिया गया है आपसे कह रहा है आपसे तत्पुरुष समास को उदाहरण इनमें से बताना है। तो यहाँ पर इकसठ का ऑप्शन क्या बनेगा, इकसठ का ऑप्शन हो जाएगा आपका राजपुत्र, राजा का पुत्र, राजा का पुत्र। तो यहाँ पर आंसर क्या बनेगा, आपका जवाब हो जाएगा आपका सी नंबर, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया गया है दशानन में कौन सा समास है, दशानन में कौन सा समास है, तो दशानन में क्या हो जाएगा आपका बहुव्रीहि समास हो जाएगा, ऑप्शन बनेगा आपका डी नंबर है बहुव्रीहि समास हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे अगला दिया गया है, कह रहा आपसे यहाँ पर कि द्वंद्व समास का उदाहरण यहाँ पर नहीं है, द्वंद्व समास का उदाहरण नहीं है। दिन दिन धन धान्य घर बाहर हरिशंकर। चलिए तिरसठ नंबर का जवाब देना है, यहाँ पर क्या हो जाएगा, कह रहे द्वंद्व समास का उदाहरण आपका नहीं है, क्या बनेगा, दिन दिन, दिन दिन, ये अव्ययीभाव समास में होता है क्या, ये अव्ययीभाव समास में होता है, ऑप्शन बने आपका ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है सतसई शब्द में समास आपको बताना है, सतसई शब्द में समास का भेद बताना है चौसठ नंबर में। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पर हो जाएगा आपका द्विगु समास, ऑप्शन बने आपका ए नंबर द्विगु समास। अगला क्वेश्चन दिया गया है पंचानन में कौन सा समास है, यहाँ पर देखिए पंचानन में समास इनमें से क्या हो जाएगा, चलिए पंचानन में समास, चलिए यहाँ पर देखिए आपका जवाब पंचानन मतलब आपका पैंसठ का ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर बहुव्रीहि समास हो जाएगा। पांच है आनंद जिनके, ठीक है, तो यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा आपका सी नंबर इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है गंगा जल में समास आपको बताना है, गंगा जल में समास इनमें से क्या हो जाएगा। चलिए गंगा जल में समास क्या है, आपका जवाब हो जाएगा गंगा का जल, और गंगा का जल मतलब हो जाएगा तत्पुरुष समास हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि किस समास में दोनों पद मिलकर एक नया अर्थ प्रकट करते हैं, यहाँ पर बताना है। चलिए पंचमुखी भगवान नहीं लिखा है, शंकर भगवान के भी आपने पंचमुखी हनुमान बोले हैं, पंचमुखी हनुमान भी होते हैं, शिव के भी होते हैं, वैसे पंचमुखी हनुमान के मंदिर आपको ज्यादा मिले होंगे, ठीक है।
चलिए तो यहाँ पर देखिए आपका दोनों पद मिलकर एक नया अर्थ होते हैं तो आपका बहुव्रीहि होता है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा है गौशाला में कौन सा समास है? गौशाला में कौन सा समास है? यहाँ पर आंसर आपका नहीं हो जाएगा। तो देखिए गौशाला गाँव के लिए शाला, तो आपका जवाब हो जाएगा मत तत्पुरुष समास हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, बहुव्रीहि समास के उदाहरण में से कौन सा है? बहुव्रीहि समास पूछा गया है, चतुर्भुज, चरण कमल, पंचवटी और करोड़पति। अब आप बताइए यहाँ पर आंसर क्या बनेगा? तो देखिए आपका जवाब क्या हो जाएगा, चतुर्भुज, अर्थात जिनकी चार भुजाएं हैं विष्णु भगवान। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि किस समास में दोनों पद प्रधान होते हैं? किस समास में दोनों पद प्रधान होते हैं सत्तर नंबर में, तो आपका जवाब क्या हो जाएगा? यहाँ पर देखिए द्वंद्व समास में दोनों ही पद क्या होते हैं, प्रधान होते हैं। ऑप्शन आपका सी नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है, परमानंद में समास बताना है। परम है जो आनंद, है जो शब्द लग जाता है तो हमेशा क्या होता है, कर्मधारय समास होता है। है जो में क्या होता है, कर्मधारय होता है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, बारह सिंगा शब्द में समास बताना है। बारह सिंगा शब्द में समास, यहाँ पर आंसर क्या बनेगा बहत्तर नंबर में, तो बहत्तर का जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में।